अस्सलाम वालेकुम। आज मैं CHICKEN SHINWARI KADAHI बना रही हूँ। बहुत ही टेस्टी होता है ये और और कढ़ाइयों से अलग इसका टेस्ट होता है। मैंने इसमें क्या क्या डाला है वो मैं बताती हूँ। 700 ग्राम्स चिकन मैंने लिया है, ये मिक्स पार्ट्स है। और ये मैंने टू टेबल स्पून दही लिया है, टू टेबल स्पून यहाँ पे जिंजर गार्लिक पेस्ट है, one teaspoon black pepper crushed है, थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ, वन टीस्पून कुटी लाल मिर्ची है, वन टीस्पून सॉल्ट मैंने लिया है, वन टेबल स्पून ये रोस्टेड धनिया मैंने लिया है, इसको मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। वन टीस्पून ये रोस्टेड सफ़ेद ज़ीरा है, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर है। और ये तीन पीस मैंने टमाटर लिया बड़े साइज़ का, इसको मैंने छिलका हटा लिया, छील लिया है। तीन से चार हरी मिर्ची लेना है, उसको मैंने बीच से कट लगा लिया है। और ये चिकन में मैंने one teaspoon ginger garlic paste डाला, वन मग पानी इसमें मैंने डाला है और इसको अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी और इसको ढक कर मैं दो घंटे के लिए रख दूँगी। इसका टेस्ट अच्छा आएगा। और ये पैन में मैंने चिकन डाला, चिकन को मैंने पानी इसका बिल्कुल छन्नी में छान कर हटा दिया है और one tablespoon ginger garlic paste इसमें मैंने अब फिर से ऐड किया है। चूल्हा मैंने ऑन कर दिया है। वन टीस्पून सॉल्ट डाला है। सॉल्ट एक बार ज़्यादा नहीं डालना है और सबको अपने हिसाब से डालना है। और इसमें मैंने वन कप पानी डाला है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि चिकन बहुत जल्दी गल जाती है। और ये टमाटर को मैंने एक का फोर पीसेस बनाया है और उसको डाल दिया है, मोटा मोटा काट कर डाला है। एक पीस हरी मिर्ची का भी मैंने डाल दिया है इसमें। और इसको ढक कर मैं तकरीबन फाइव मिनट्स पकाऊंगी। और ये तकरीबन फाइव मिनट्स हो गए हैं, टमाटर से पानी निकल आया है और इस टमाटर भी बिल्कुल अच्छे से गल चुका है। इसको मैं धीरे धीरे मैश कर दूंगी। छिलका तो मैंने पहले ही हटा दिया था इसका। अब इसको मैश करते हुए चलाना है। और तकरीबन टू से थ्री मिनट्स मैंने इसको और पकाया ढककर, चिकन थोड़ा सा और गल जाए। और चूल्हा मैंने फुल फ्लेम पे कर दिया है। पानी ड्राई करना है। ये रेड चिली मैंने डाला, इसी में मैंने गरम मसाला भी ऐड कर दिया था। ये खड़ा धनिया डाला क्रश किया हुआ, ब्लैक पेपर चला गया, थोड़ा सा हरा धनिया मैंने डाला और ये दही चली गई।
अब इन सब मसालों को मैं मिक्स कर देती हूँ। चूल्हा फुल फ्लेम पे है, पानी भी इसका ड्राई करना है। और जो टमाटर मोटा दिख रहा है उसको मैं मैश भी कर रही हूँ साथ में। और ये तकरीबन एक से दो मिनट इसको चलाते रहना है पानी सूखने तक। मैंने इसमें टू टेबल स्पून घी डाला है। मैं घी में बनाती हूँ, जो लोग घी नहीं डालना चाहते हैं वो लोग टू से थ्री टेबल स्पून ऑयल डाल दें। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया और ऐड किया है, दो तीन पीस हरी मिर्ची मैंने ऐड किया है। और अब इसको मैं घी के साथ फ्राई करूँगी एक दो मिनट। और ये मैंने इसमें रोस्टेड ज़ीरा डाला, बहुत अच्छी खुशबू अब इसकी आ रही है। घी के साथ मैंने इसको जो भुना है अभी दो मिनट, खाने में बहुत यम्मी यम्मी सा ये लगता है SHINWARI KADAHI। और इसको मैं अब ढक दूँगी। और इसको मैंने five minutes medium to low flame पे ढक के पकाया है, दम पे रखा है। इसका अच्छे से फ्लेवर आ जाए, खड़ा धनिया, खड़ा ज़ीरा और घी का। एक दो बार इसको मैं मिक्स कर देती हूँ। इस स्टेज पे अब इसका मैं सॉल्ट टेस्ट करूँगी। सॉल्ट और चिल्ली हमेशा मैं बताती हूँ, सब लोग अपने टेस्ट के हिसाब से डालना है सबको। वन पिंच मैंने इसमें डाला है, मैं जितना सॉल्ट खाती हूँ उस हिसाब से मैं यूज़ कर रही हूँ। और ये हमारी SHINWARI KADAHI ready है। चूल्हा मैंने बंद कर दिया, अब मैं डिश आउट कर रही हूँ। और इसको मैंने SHINWARI KADAHI है इसलिए मैंने कढ़ाई में डिश आउट किया है। इस कढ़ाई में ग्रेवी नहीं होगा, ये ड्राई रहेगा, सूखा सूखा अच्छा लगता है खाने में। इसको बटर नान से खाएं, पराठों से खाएं, चपातियों से खाएं, सबके साथ बहुत अच्छा लगता है, बहुत मज़े का होता है। तो सब इसको ज़रूर बनाएं, खाएं, एंजॉय करें।